दोस्तों Movie Sensor's के नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है, आज मैं आपको बताऊंगा, Tiger 3 के trailer के बारे में जिसमें Salman भाई की काफी जादा acting है, और इस पर 24 गंटे के अंदर, 30 गंटे के अंदर 40 million views आ गई, और 24 गंटे के अंदर हो सकता है, कि 40.5 million views हो जाए, दोस्तों मैं आपको एक angle देता हूँ, एक अंताजा देता हूँ ये जानने के लिए कि Animal Movie पर तो हफते में 40 million views गई है, जो कि T-Series पर उसका trailer release हुआ था, और इसकी एक छोटे मोटे YouTube चैनल पर इसकी trailer की video गई है, जिस पर 40 million views इतनी जल दिया चुकी है, तो यार आप इसकी हाइफ समझ सक करते हैं कि Diver 3 के trailer की hype कितनी है, movie की hype कितनी है, जोस्तों movie में काफी सदा पढ़िया CGI का प्रियोग किया गया है, सलमान खान के action scenes का बहुत ही पढ़िया है, और trailer में आप इन चीज और notice करेंगे, वो है कि movie में villain कौन है, दरसल इस बार villain इंडरा रासमी को बनाया गया है, जो क family को लेकर काफी ज्यादा चिंतित है, इसे बस सलमान कान की family से मतलब है, इसको बस उसे खतम करना है, और हाँ काफी सारी चीजे हैं जो आपने notice कर भी miss कर दी होगी, जैसे इसका link war और पठान से होगा, जिसमें guest appearance भी हो सकते हैं, जैसे की, हो सकता है कि इस मेरी तिक्रोसन का ये सारू खान का guest appearance हो, उसमें आपको cameo देखने हो जाए, तो यार अगर आपने ये चीज नोटिस नहीं की, तो इस चनल को subscribe करते हैं क्योंकि मैं सीफ्टी उस लाता रहता हूं, जो आपको समझने में काफी ज़्यादा मदद करती हैं, कि movies को कैसे दीखना है, उसको sequence में कै समझना है, और हाँ, आगे मैं भी ये भी add करता हूं कि अगर आपने अभी तक animal का trailer नहीं देखा है, तो उसकी video की link description box में है, आप वहां से जाकर animal का trailer को देख सकते हैं, जो कि बहुत बढ़ी है trailer है उसका, और काफी सांधार उसमें भी action है, और उसमें double roll की बात की गई है, जो कि मेरे channel पर पढ़ी है, आप देख सकते हैं, जाके description box में ऊपर ही link होगी, वहां पर जा सकते हैं, अब बात करते हैं tiger की, तो tiger की बात करने में आगे मैं बढ़ता हूं, उसके पहले मैं आपको बता दूँ, इसमें raw agent की मदद ली गई है, पर वो raw का काम नहीं था, दरसल ये सलमान खान की चाल होती है, जो कि वो अपना काम कराने के लिए raw agents की मदद लेता है, पर वो raw का काम नहीं होता है, उसका personal गाम होता है, तो हाँ अगर आप ये trailer देखेंगे, तो आप समझ जाएंगे कि दरसल इसमें होता क्या है, और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ब इसके गाने बहुत ही बढ़िया होगे, जैसे swag से करेंगे सबका सवगत, पिछला गाना था इसली मूवी में, तो इस बार देखते हैं कैसे गाने होगे, अभी तक एक भी गाना रिलीस ने हुआ है, मैं आपको बता दू, सलमान भाई जो है, वो trailer को बहुत पहले release नहीं करत अगर यह आपको जानना है, तो उसके लिए मेरे चैनल पर जाएं, और description box में जाकर इंतन नीचे वाले link को अगर आप tap करेंगे, तो उसमें आपको पता लग जाएगा, कि विक बॉस में कौन-कौन आ रहा है, तो हाँ, आप लोग उसे भी देख सकते हैं, अब बात करते हैं सल्मान बाई ने, और काफी जादा जो scene है, जो VFX है, सल्मान बाई की body देखिया, उनका पेट नहीं निकला है, इसमें, इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं, कि CGI का काफी बढ़िया इस्तमाल हुआ है, इसमें, मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि सल्मान बाई इतनी कम ब्यूज जाती है, बजाए इसके कि इस पे 40 मिलियन ब्यूज इतनी चल्दी चली है, तो इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, कि Tiger 3 का कितना ज्यादा क्रेज है, और सबसे ज्यादा क्रेज जिस मूबी का था, उसका नहम आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं बात में बताऊँगा कि Tiger की कि सीरीज का सबसे ज्यादा क्रेज था, जिसको लोग रात में जाते थे देखने के लिए, मुझे याद है आज भी जब Tiger जिंदा है, रिलीज हुई थी, उसका क्रेज इतना ज्यादा था, रोज रात में 12-12 बज़े जाके मूवीज दे जाते जाते मैं भी बता दूँ कि इम्रान हास्मी का जो सीन है, उसे एक भी बार इस वाइल ने किया गया है इस ट्रेलर में, उनकी थुड़ी सी आवाज भले ही दी गई है, पर उनके बारे में ज्यादा कुछ बताया नहीं गया है, तो हाँ ये बात ज़रूर बता दी गए मुवी आ जाएगी तिवाली पर, तो हम लोग इसे देखने जाएंगे, मैं तो इसे देखूंगा ध्रेटर में ही, आपका क्या ख्याल है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, तो यहार आज की वीडियो में इतना ही आशा करता हूँ, वीडियो पसंद आए होगी, सेरे को सब सब्सक्राइब की भी ना कोई नहीं जाएगा पिलते हैं, अगले वीडियो में तब तक के रिए, गुडबाइए